sita देवी अपने पूर्व जन्म में महाराज कुशध्वज की कन्या थी, जिनका नाम था वेदवती। वेदवती हिमालय के तलहटी में भगवान vishnu को अपने पति के रूप में पाने के लिए तपस्या कर रही थी। रावण घूमते घूमते वहां पहुंचा और वेदवती का तिरस्कार किया। फिर वेदवती ने क्रोध में आकर के रावण ने उनको केस, उनके केसों को पकड़ा, वेदवती को, महाराज कुशध्वज की कन्या जो vishnu को पाने के लिए तपस्या में रत थी। फिर वेदवती इतनी पावरफुल थी, इतनी तपस्विनी थी, उन्होंने अपने हाथों से ही तलवार का काम किया, केस को काट दिया। केस रावण के हाथ में, शरीर अलग। फिर वेदवती कहती हैं कि अब यह शरीर vishnu के योग्य नहीं है और मैं तुम्हारे सामने ही अग्नि में प्रवेश कर जाऊंगी, लेकिन रावण याद रखना मैं फिर वापस आऊंगी। वेदवती रिटर्न्स, वापस आऊंगी और तुम्हारे मृत्यु का कारण बनूंगी। वही वेदवती महाराज जनक के यहाँ जानकी के रूप में प्रकट हुई दूसरे जन्म में, और भगवान राम को अपने पति के रूप में प्राप्त भी किया।